हर हर महादेव, हर हर महादेव। सावन का महीना शुरू हो चुका है और सभी माताएँ, बहनें, भाई भाई लोग सब कोई शिवलिंग पर एक लोटा जल तो ज़रूर अर्पित करते होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो शिवलिंग पर अर्पित नहीं करनी चाहिए? और उनमें से सबसे पहला चीज़ है शंख। शंख का जल भी नहीं बजाना चाहिए और शिव जी की पूजा में शंख भी नहीं बजाना चाहिए। आप डमरू बजा सकते हैं, क्योंकि भगवान शिव ने शंखचूड़ नामक असुर का वध किया था और शंख भी उसी असुर का प्रतीक माना जाता है जो माँ लक्ष्मी का भाई भी था। तो भगवान विष्णु का भक्त भी था, इसलिए विष्णु भगवान की पूजा में शंख बजता है, शंख से जल अर्पित किया जाता है, लेकिन शिव जी की पूजा में नहीं करना चाहिए। दूसरी वस्तु है, वो है केतकी का पुष्प। इसके पीछे भी कहानी है। केतकी का पुष्प वर्जित है क्योंकि झूठी गवाही दी थी ब्रह्मा जी के तरफ से केतकी के पुष्प ने, और तभी से शिव जी क्रोधित हुए और उन्होंने इन्हें श्राप दिया कि तुम्हारी जो है तुम हमें कभी स्वीकार नहीं होगे, जो तुम्हारी इस पुष्प से हमारी पूजा करेगा उसके ऊपर हमारा क्रोध बरसता रहेगा। इसलिए लोग डरते हैं केतकी का पुष्प शिव पूजा में अर्पित करने से। तुलसी, तुलसी का पत्ता तो आपको पता है भगवान विष्णु को अर्पित किया जाता है, कृष्ण जी को, हनुमान जी को, जिनका भोग तो बिना तुलसी पत्र के पूजा ही पूरा ही नहीं होता। लेकिन तुलसी पत्र जलंधर नामक असुर की पत्नी वृंदा के अंश से तुलसी का जन्म हुआ था, जिसे भगवान विष्णु ने पत्नी के रूप में स्वीकार किया। इसीलिए तुलसी से शिव जी की पूजा नहीं की जाती है। तो अगले बार से जब भी पूजा कीजिएगा, शिव पूजा में तुलसी नहीं अर्पित कीजिएगा। हाँ, विशेष अवस्था में शिवलिंग पर तुलसी की मंजरी जो बीज रूपी है उसे अर्पित किया जाता है, लेकिन तुलसी के पत्र एकदम नहीं। अगली वस्तु है सिंदूर, कुमकुम। यह सौभाग्य का प्रतीक है और शिव जी तो ठहरे बैरागी, इसलिए शिव जी पर कुमकुम भी नहीं अर्पित करना चाहिए। इस चीज़ से बचिएगा। शिव शिवलिंग पर भूल कर भी अखंडित चावल यानी टूटा हुआ चावल अर्पित मत करें। आप अक्षत अर्पित करना है, लेकिन अच्छे से उसे बीन लीजिएगा कि टूटा हुआ चावल ना रह जाए, क्योंकि टूटा हुआ चावल अपूर्ण होता है, अशुद्ध होता है, तो आपकी पूजा भला पूर्ण कैसे होगी। और अगली वस्तु है नारियल का पानी। नारियल देवी लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है और जिनका संबंध भगवान विष्णु से है। तो अगली बार अगर आप नारियल अर्पित करना चाहते हैं तो शिव जी को अर्पित ना करें, और अगर करना भी है तो यूं ही टच करके वेदी पर और वापस घर ले आएं, प्रसाद के रूप में खाइए, पर नारियल फोड़कर जल का अभिषेक भूल कर भी मत कीजिएगा।
तिल, यह भगवान विष्णु के मैल से उत्पन्न हुआ माना जाता है, इसीलिए भगवान शिव को अर्पित नहीं किया जाता। विशेष अवस्थाओं में दुश्मन अगर ज़्यादा परेशान करे तब तांत्रिक क्रिया के रूप में जल में एक चुटकी तिल डालकर अर्पित किया जाता है शत्रु शांत करने के लिए। तेल, तेल भी शिवलिंग पर अर्पित मत कीजिएगा, ये अच्छा नहीं होता, ये भी तांत्रिक क्रिया में यूज होता है दुश्मन शांत करने के लिए, लेकिन आप तेल मत अर्पित कीजिएगा शिवलिंग पर, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। और दूसरी है गर्म किया हुआ उबला हुआ दूध। जब भी अभिषेक कीजिए कच्चे दूध से, उबला हुआ गर्म किया हुआ दूध से शिवलिंग का अभिषेक ना करें, वरना कहीं शिवजी उल्टा आप पर क्रोधित ना हो जाएं। हल्दी, हल्दी का संबंध भगवान विष्णु और सौभाग्य से है, इसीलिए यह भगवान शिव को नहीं चढ़ता है। आप अगर ऐसा करते हैं या करती हैं तो आपका चंद्रमा कमज़ोर होने लगता है। चंद्रमा जो मन से जुड़ा होता है, आपका मन चंचल हो जाएगा, किसी चीज़ों में मन नहीं लगेगा या फिर आप सही डिसीजन नहीं ले पाएंगे। इसलिए इन चीज़ों से बचें। हम आपसे विदा लेते हैं। उम्मीद है वीडियो पसंद आएगा। प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।